हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Moto G52 में और oppoK10 में। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। तो मोटो की है डिस्प्ले 6.6 इंच की, रेजुलेशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। ओप्पो की है डिस्प्ले 6.5 इंच की, रेजुलेशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको I P S L C display मिलती है और आपको दोनों में ही 19 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश मिलता है और पंच होल कैमरा भी दोनों में मिल जाता है। और डिस्प्ले क्वालिटी में मोटो बेस्ट है क्योंकि इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो दोनों का सेम है। स्नैपड्रैगन का है 680 का, सीपीयू है two point four gigahertz octa core का, सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट, जीपीयू है 610 का। बैक कैमरा की बात की जाए तो दोनों का है ट्रिपल। मोटो का है मेन कैमरा 50 का और ओप्पो का भी मेन कैमरा है 50 का। फ्रंट कैमरा भी दोनों का सेम है, 16 पिक्सल का मिलता है पंच होल कैमरे के साथ में। कैमरा की क्वालिटी में ओप्पो बेस्ट है क्योंकि ओप्पो के स्मार्टफोन में आपको सेंसर जो है थोड़े से ज़्यादा मिलते हैं। बैटरी लाइफ की बात की जाए तो दोनों में सेम है, पाँच हज़ार एम एच की मिल जाती है। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर की स्पीड दोनों में सेम है, 33 वाट। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिलता है। मोटो में आपको ट्रिपल सिम नहीं मिलती, ओप्पो में ट्रिपल सिम मिलती है। वारंटी है दोनों की एक साल की, कनेक्टिविटी है फोर जी की। मोटो में आपको रैम मिलती है चार जी बी और छः जी बी की, ओप्पो में रैम मिलती है आपको छः जी बी और आठ जी बी की। मोटो की मेमोरी मिलती है आपको चौंसठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी की, ओप्पो में है एक सौ अट्ठाईस जी बी की। मोटो में आपको एंड्रॉइड 12 मिलता है और ओप्पो में है एंड्रॉइड 11। प्राइस करते हैं बा, बात करते हैं प्राइस की, तो दोनों का सेम है पंद्रह हज़ार रुपये। तो फिर आपको दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वैसे दोनों फ़ोनों में ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है, बस आपको मोटो में मिलती है एमोलेड डिस्प्ले और ओप्पो में ही I P S L C D display. दोनों में यही डिफरेंस है और चाहिए है रैम में, बाकी दोनों में स्मार्टफोन में सभी फीचर सेम हैं। बकर आपको एमोलेड डिस्प्ले लेनी है तो आप मोटो के साथ जा सकते हो।